तो चैप्टर नंबर थ्री में हम लोग Marketing Mix के बारे में समझेंगे, जहां पर हम लोग फोर पी product के लिए समझेंगे और सेवन पी सर्विस के लिए समझेंगे। और इसके लिए मैंने एग्जाम्पल लिया है फोर पी के लिए एक शॉप का और सेवन पी के लिए स्टारबक्स का। तो I hope आपको ये पसंद आएगा Marketing Mix. Now four P को समझने के लिए मैं सिंपल सा एग्जाम्पल लेता हूँ। फॉर एग्जाम्पल आप हिंदुस्तान यूनिलीवर में काम करते हैं और you know your company design a new soap जो कि काफ़ी you know customer के लिए हेल्दी रहता है यूज़ करना बॉडी पे। सो, uh, आपको उस you know soap के स्पेसिफिकेशन लिखने हैं। तो uh, सबसे पहले आप फोर पी analysis करते हैं अपने सोप का कि आपके you know soap की प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशन क्या है, जैसे आपकी क्वालिटी क्या है उस सोप की, कलर क्या है, you know ingredients क्या है उसके अंदर, कौन कौन से इंग्रेडिएंट यूज हुए हैं, उसका साइज क्या है। तो ये सभी डायमेंशन आप कवर करेंगे प्रोडक्ट के अंदर। उस शॉप की आप you know price भी कवर करेंगे कि उसका लिस्ट प्राइस क्या है, उसको हम डिस्काउंटेड रेट पे बेचेंगे, प्रीमियम प्राइस पे बेचेंगे, किस प्राइस के ऊपर उसको बेचेंगे, उसको हम कहाँ पर एडवर्टाइजमेंट करेंगे वो आप कवर करेंगे प्रमोशन के अंदर, और किस तरीके से हम लोग उसको रिटेलर को बेचेंगे, शॉप को बेचेंगे और ई कॉमर्स वेबसाइट पे बेच सकते हैं। तो प्रोडक्ट का तो काफ़ी ईजी होता है। अभी जो सर्विस का जो सेवन पी होता है वो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। चलो उसको भी हम लोग ईजी वे में समझ लेते हैं। तो अभी हम लोग समझेंगे कि Marketing Mix ऑफ सर्विस क्या होता है, seven P model for Starbucks. Starbucks well एक कॉफी चेन है जो कि वर्ल्ड वाइड काफी फेमस है। I hope आप में से काफी लोग ऑलरेडी जानते होंगे। तो there are seven component in seven P model, like there is a product, price, place, promotion, physical evidence, process and people. सबसे पहले शुरू करते हैं प्रोडक्ट से। स्टारबक्स रेस्टोरेंट के अंदर आपका कोर प्रोडक्ट होता है आपकी कॉफी और बेवरेज, और उसके अलावा होते हैं सपोर्टिंग या फिर फैसिलिटेटिंग या फिर सप्लीमेंट्री प्रोडक्ट, कि आपका प्रोडक्ट की you know order taking कैसे हो रहा है, पेमेंट प्रोसेसिंग कैसे हो रहा है, उस प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन आप कैसे अपलोड कर रहे हैं। This is your secondary product. तो आप हमेशा अपने कोर प्रोडक्ट पे फोकस करते हैं कि आपकी कॉफ़ी का टेस्ट अच्छा हो, you know आपकी कॉफ़ी का order taking system, billing system, payment system, ये सभी इंटीग्रेटेड हो। उसके बाद हम लोग बात करेंगे आपकी कॉफ़ी के प्राइस की, कि आपने जो स्टारबक्स का जो स्टोर ओपन किया है उस स्टोर का रेंट कितना है, उस स्टोर की वेरिएबल कॉस्ट कितनी आ रही है, रॉ मटेरियल कितना यूज हो रहा है, कितने ऑर्डर आ रहे हैं। तो हम लोग उसकी प्राइसिंग भी सेट करेंगे कि हम लोग को वो जो कॉफ़ी है वो सस्ते दाम पे बेचनी चाहिए, मॉडरेट प्राइस पे बेचनी चाहिए या फिर प्रीमियम प्राइस चार्ज करना चाहिए। प्रीमियम प्राइस हम लोग चार्ज करते हैं जहां पर लोग ज़्यादा पे कर पाएं, जहां पर डिस्पोजेबल इनकम ज़्यादा हो। हम लोग डिस्पोजेबल इनकम के बारे में डिस्कस करेंगे कुछ टाइम बाद इस वीडियो के अंदर ही। वेल, उसके अलावा हम लोग बात करेंगे प्लेस के बारे में कि आपने जो स्टारबक्स का रेस्टोरेंट खोला है वो अगर प्रीमियम जगह पे होगा, वो अगर कन्वीनियंट लोकेशन पे होगा जहां पर विजिबिलिटी हाई हो, you know traffic high हो। हाई विजिबिलिटी का फायदा ये होता है कि आपकी you know store के अंदर फुटफॉल बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोग एंटर कर पाएंगे आपके स्टोर के अंदर। तो अगर आपका स्टारबक्स का you know restaurant का स्टोर लोकेशन अगर मेट्रो स्टेशन के पास है, एयरपोर्ट के पास है, तो काफ़ी ज़्यादा you know visibility area है, काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक आता है, फुटफॉल इंक्रीज होता है इन शॉर्ट।
उसके अलावा प्लेस के अलावा आपके स्टोर के ओपनिंग टाइमिंग क्या है, you know convenient hours कौन कौन से हैं। अगर आपका store you know six o'clock in the morning से six o'clock in the evening तक खुलता है तो you know कितना रेवेन्यू आता है। पूरा ट्वेंटी फोर सेवन अगर आपका स्टोर खुला रहता है, जैसे अगर आपका स्टोर एयरपोर्ट के अंदर है तो कौन कौन सा रेवेन्यू आपके स्टोर जनरेट करता है। उसके अलावा हम लोग you know promotion देखते हैं अपने स्टारबक के स्टोर का कि uh, हम कैसे अपने प्रोडक्ट को प्रमोट कर सकते हैं। और ये थोड़ा सेंट्रलाइज होता है, इसका मतलब कि इंडिविजुअल स्टोर अपने आप को प्रमोट नहीं करता है, मेन जो इनका हेडक्वार्टर होता है वहां से कैंपेन्स बनते हैं। जैसे कि आपने अगर नॉर्मली नोटिस किया हो तो अगर आप स्टारबक्स के स्टोर के अंदर या फिर रेस्टोरेंट के अंदर जाके कॉफ़ी ऑर्डर करते हैं तो आपका कॉफ़ी के ऊपर नाम लिख देते हैं वो लोग। उसका फ़ायदा ये होता है कि जैसे ही आपकी कॉफ़ी के ऊपर आपका नाम लिखा जाता है, आप बेसिकली उसकी फ़ोटो खींच के व्हाट्सएप पे डालते हैं, you know Facebook पे डालते हैं, इंस्टाग्राम पे डालते हैं, तो वो लोगों के अंदर एक क्यूरियोसिटी और अवेयरनेस क्रिएट करता है कि भाई ये जो बंदा है ये स्टारबक्स में गया हुआ है और इसको इतनी अच्छी कॉफ़ी वहाँ पे इसने पी है या फिर you know मिली है। उसके अलावा एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है प्रोसेस का, कि कैसे आपकी कॉफ़ी बन रही है, कैसे आपकी कॉफ़ी को कस्टमाइज़ किया जा रहा है। जैसे बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो बोलते हैं यार मेरे को मेरी कॉफ़ी में चीनी थोड़ी कम चाहिए, थोड़ा you know coffee का टेस्ट थोड़ा कम चाहिए, मेरे को मिल्की टेस्ट ज़्यादा चाहिए, तो आपकी कॉफ़ी को कस्टमाइज़ भी कर देते हैं आपके हिसाब से। और ऑब्वियसली आपके सामने कॉफ़ी बनाते हैं तो जो you know coffee को देखने की जो फीलिंग आती है ना live, that is very mesmerising. And उसके अलावा आपका फिजिकल एविडेंस भी काफ़ी मैटर करता है कि आपके स्टारबक्स के स्टोर के अंदर you know आपका सर्विस स्केप कैसा है, आपकी एम्बियंस कैसा है, खुशबू आती है वहाँ पे बहुत प्यारी सी, आपका फ्री वाईफाई है तो आप मज़े उठा सकते हैं, you know udemy पे कोर्सेज देख सकते हैं। उसके अलावा आपका म्यूज़िक बजता रहता है वहाँ पे धीरे धीरे, वहाँ पे खुशबू आती रहती है, तो ये सब फिजिकल एविडेंस भी मैटर करते हैं। उसके अलावा आपका जो पीपल हैं जो कि आपको आप स्टारबक्स के स्टोर के अंदर एंटर करेंगे तो आपको बोलेंगे कि hello sir, how are you, hospitality, greeting, those things also matters while you are entering in the Starbucks store. You know वो कहते हैं ना इज्जत मिलती है आपको, घर पे तो हम लोग शायद एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं बट या स्टिल, तो आपका you know greeting, hospitality भी काफ़ी मैटर करती है स्टारबक्स के रेस्टोरेंट के अंदर। तो ये सभी डायमेंशन हो गए जो कि हम ध्यान रखते हैं जब भी हम अपने कंपनी में नया प्रोडक्ट या फिर नई सर्विस लॉन्च करते हैं। तो ये हो गया Marketing Mix कि कैसे कंपनी कोई भी नई सर्विस लॉन्च करती है, कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च करती है तो किन किन चीज़ों को वो ध्यान में रखती है। वेल, इसके अलावा मैं आपको एक छोटी सी एक्सरसाइज देता हूँ। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आप लोगों से कि आप you know Marketing Mix of service खुद करें। आपको इस वीडियो के लिंक you know description के अंदर एक लिंक मिल जाएगा जहां पर आप जाके एक पीपीटी या फिर पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, और वहां पर आप क्योरफिट जो एक कंपनी है जो कि जिम वगैरह बनाती है या फिर उनको फ्रेंचाइजी करती है, तो उसका आप you know seven P model उसका डिस्कस करें, आप लिखें अपने आप और you know अपने दोस्तों को दिखाएं या फिर ऐसे किसी इंडिविजुअल को दिखाएं जो कि you know काफ़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग रखता हो, या फिर खुद भी आप एनालाइज कर सकते हैं। तो क्योरफिट का आप Marketing Mix करेंगे, मतलब कि सेवन पी मॉडल करेंगे, इसके अंदर आप उसके product, price, place, promotion, process, physical evidence और पीपल।
So now we are done with chapter 3. I hope you got an idea that how 4P and 7P work. अगर आपका मन कर रहा है तो grab a coffee and we'll switch to the next chapter.